दूसरा अध्याय चालू करें, उससे पूर्व एक बार आपने क्या पढ़ा पूरा? यह स्पर्शा ज्ञान है, लेकिन जो ज्ञान है वो कितना है? बोले वो एक है। और इसी ज्ञान को उन्होंने बोला था, देखिए तीसरा श्लोक, ततो विभक्तास्त मिला, विभक्त होते हुए भी लेकिन संवित एक रूप। संवित कैसा है? एक रूप है। इस संवित की एक रूपता को अवस्थाओं के माध्यम से भी दिखाया। तथा स्वप्ने अत्र वेद्यम तु न स्थिरम जागरे स्थिरम तथा भेदस्तयो संवित एक रूपा न। जागृत में भी ज्ञान है, हालांकि ज्ञान के विषय तीनों में अलग अलग हैं, लेकिन फिर भी उन तीनों में जो संवित है वो कैसा है? एक है। और इसी को सुषुप्ति में सिद्ध किया कि यदि वहां पर ज्ञान का हाँ स्मृति आ रही है तो ज्ञान का अनुभव करता भी वहां पर मौजूद होना चाहिए। सचाव बुद्ध विषयाव बुद्धम तत् तदा तमः स बोधो विषयाद्भिन्नः न बोधा स्वप्नवित्। स्वप्न में भी वही है, जागृत में भी वही है और सुषुप्ति में भी वही है। उसके बाद बोला गया, यह तो सत और चित्त की बात हो गई, आनंद की बात की गई। इयम आत्मा परानंद, इस आत्मा से बढ़कर किसी को कोई प्रेम नहीं है, क्योंकि हम सब इसी आनंद को ही क्या करते हैं, चाहते हैं। मान भुवम ही भूयासम, न हुआ है न होगा। अपने आनंद से बढ़कर न कोई आनंद है न कोई आनंद होगा, इसलिए ऐसे आनंद को परम प्रेमानंद का नाम दिया गया। आत्मा और ब्रह्म की एक रूपता बताया, जिसको अभी संवित कह रहे थे, आत्मा कह रहे थे, बोले इसी को ब्रह्म कहते हैं। श्लोक नंबर दस। इत्थम, इस प्रकार क्या सिद्ध हुआ? सच्चिदानंद आत्मा युक्त्या तथा विधम परब्रह्म तयोश्च ऐक्यम। इसलिए बोले आत्मा और ब्रह्म कैसे हैं? दोनों एक हैं। मतलब पहली बार यहाँ पे एक शब्द यूज किया, ब्रह्म।
और फिर ये परमानंद का वर्णन किया। अब उसमें एक प्रश्न आया, यदि आनंद हमारा स्वरूप है तो फिर मुझे आनंद का अनुभव क्यों नहीं होता, है ना? उसका उत्तर क्या दिया? प्रतिबंध है। प्रतिबंध का उदाहरण क्या दिया? भान भी है और अभान भी है। ऐसी स्थिति को बोलते हैं प्रतिबंध। ऐसा भी नहीं कि अपने आनंद का भान नहीं है और ऐसा भी नहीं है कि अभान है। उदाहरण, अध्येत्री वर्ग मध्यस्थ, वह पिता अपने पुत्र की आवाज को ठीक से पहचान भी नहीं रहा है, लेकिन ये जानता है कि मेरे पुत्र की आवाज है। तो भाव भी है, भान भी है और अभान भी है। बोले ऐसे ही साधक में भी है, उसको भान भी है और अभान भी है। तो ये श्लोक आया तेरह, जहां पे प्रतिबंध बताया। क्या है? बोले प्रतिबंध आत्मा चैतन्य का क्या प्रतिबंध है? बोले प्रतिबंध यहां पर बताया गया कि आपको अज्ञान है, श्रवण मनन और निदिध्यासन आपका ठीक से हुआ नहीं है। श्लोक नंबर चौदह। यह अनादि अविद्या एव, यहां पर जो अविद्या है, जो अनादि है, व्यामोहिक निबंधनम, यही है ना मोह को उत्पन्न करने वाली है। ये अविद्या ही तुम्हारा हाँ प्रतिबंध है। ठीक है। अब उसने प्रश्न किया, ये अविद्या कहां से आई? तो क्या बताया गया? तमो रजः सत्वगुणा प्रकृति द्विधा च सह। दो प्रकार की प्रकृति है, है ना, एक शुद्ध सत्व और एक मलिन सत्व। शुद्ध सत्व जो है वो कौन है? ईश्वर है। मलिन सत्व कौन है? जीव है। मलिन सत्व मतलब अज्ञान। मलिन सत्व का मतलब है तमोगुण कैसा है, ज्यादा है, और सत्वगुण और रजोगुण कैसा है, कम है। वह तो अपनी माया को अपने वश में करता है, माया बिंबौ वशीकृत्य। लेकिन इनका क्या हाल हो गया? अविद्या वशगम तुहु, ये वश में आ गए अविद्या के वश में। अविद्या मतलब वही प्रतिबंध आ गया ना, ये सत्व रज तमो गुण वाली। और अब ये क्या बन गए? बोले प्राज्ञ, और इनका तादात्म्य हो गया कारण शरीर। फिर बताया गया स्थूल शरीर और सूक्ष्म शरीर की बात की गई कि पंचीकरण हुआ, है ना। पंचीकरण के तहत सत्वरज तम से एक एक से ज्ञानेंद्रियां निकली और सबके सम्मिलित अंश से अंतःकरण निकला। सब महाभूतों के अंश से कर्मेंद्रियां निकली और सभी महाभूतों के समष्टि राजसिक अंश से पंच प्राण बन गए। और अब बोले ये जीव क्या हो गया, तैयार हो गया। शरीरम सप्तदश भी सूक्ष्म तल्लिंगम उच्यते। अब ये सूक्ष्म शरीर वाला जीव तैयार हो गया। स्थूल शरीर की रचना बताई 26वें श्लोक में। भोग्य के लिए फिर दोनों को अलग-अलग किया, ये मैंने आपको संक्षेप में बताया। अब जीव का बंधन की शब्द आई थी, तो कोई बोला है कोई कारुणिक कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाए जो जीव के काटने पर भी उसको छोड़े नहीं, है ना, ऐसा ही व्यक्ति जीव का क्या कर सकता है, उद्धार कर सकता है। तो कुर्वते कर्म भोगाय, कर्म करते हैं भोग के लिए, भोग करते हैं कर्म के लिए, कर्म करते हैं भोग के लिए, बस बोले यही चक्कर चलता चल। जैसे जीव भंवर में फंस के बार बार उधर चला जाता है, वैसे ही यह जीव भी क्या करता है, ये जन्म और भोग के चक्कर में फंस जाता है। व्रजंतो जन्मनो जन्म, घूमता रहता है, लभन्ते नैव निर्वृतिम। लेकिन यदि उसका सत्कर्म कुछ है तो करुणानिधि उद्धताः, कोई करुणानिधि पुरुष आके उसको क्या करते हैं, प्राप्य तीर तरु छायाम, उसको पेड़ की छाह में ले जाते हैं, उस जीव को ज्ञान देते हैं। क्या दिया, उपदेशम। देखो जी, उसको उपदेश देते हैं। किस चीज का उपदेश से ज्ञान कराया, बोले पंचकोश विवेकेन, पंचकोश के विवेक से क्या किया, ज्ञान कराया। पंचकोश की बात मैंने डिटेल में की थी। अन्नमय कोश, प्राणमय कोश, मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश और आनंदमय कोश। मैंने आपसे बोला था व्यक्ति की समझ सुधरनी चाहिए। समझ किससे सुधरेगी, है ना, संस्कारों से, है ना। और संस्कार किससे सुधरेंगे, हाँ, संस्कार सुधरेंगे वासनाओं से। इच्छाएं जो सुधरेंगे वो किससे, आपकी वासना कैसी है, और फिर आपको वैसा ही क्या मिलेगा, आनंद मिलेगा। तो मनोमय कोश, विज्ञानमय कोश, और इसी में मैंने आपको बताया था quality of thoughts and quantity of thoughts and direction of thought, विज्ञानमय कोश में, जिससे व्यक्ति का बुद्धि प्रधान व्यक्ति बनता है। तो पंचकोश का विवेक कराया।
अब इस अनुकोश को जो कराया, बोले अन्वय व्यतिरेकाभ्याम। देखो जी, किससे कोश कराया? अन्वय और व्यतिरेक। तो उन्होंने ये कराया, स्थूल शरीर, सूक्ष्म शरीर और कारण शरीर। तो अन्नमय कोश में स्थूल शरीर है, सूक्ष्म शरीर भी है, कारण शरीर भी है। ऐसा आपने देखा था, मैंने चार्ट भी आपको दिया गया था पूरा। लेकिन सभी शरीरों का व्यतिरेक हो जाता है। सत्य वह होता है जिसका अन्वय होता है और जिसका व्यतिरेक हो जाए वह चीज झूठा है। पकड़ में, जैसे जागृत अवस्था में तीनों का अन्वय है, ठीक है, स्थूल शरीर का अन्वय है, सूक्ष्म शरीर का अन्वय है, कारण शरीर का। लेकिन स्वप्न अवस्था में स्थूल शरीर का व्यतिरेक हो गया, सूक्ष्म शरीर और कारण शरीर का अन्वय हो गया। सुषुप्ति में कारण शरीर का अन्वय हो गया, स्थूल और सूक्ष्म शरीर का, देखो जी पकड़ में ना, ज्ञान की अवस्था में स्थूल, सूक्ष्म और कारण शरीर तीनों का व्यतिरेक। तो जिसका व्यतिरेक हो जाए वह झूठा है, जिसका अन्वय रहे वह सत्य है। अन्वय व्यतिरेकाभ्याम पंचकोश विवेकतः। अब ये पूरा इन्होंने जो मैंने आपको बताया, अवस्थाओं के माध्यम से विवेक कराया। और विवेक में एक चीज बताई कि विवेक बहुत सावधानी और सूक्ष्मता से करना चाहिए। जैसे क्या बोला था, यथा मुंजादि शीशिकई, जैसे वो घास से सफेद सफेद वो निकालते हैं द्रव्य, वैसे ही पंचकोश से बहुत ध्यान से क्या करना चाहिए, विवेक करना चाहिए। जैसे वो जो ईशिका होती है, वह जो डंडी होती है, बहुत सारी लेयर चिपकी होती हैं और उसके अंदर कौन सा द्रव्य होता है, वह सफेद। ऐसे ही बोले यह आवरणों से घिरी हुई है आत्मा, तो बहुत ध्यान से इन आवरणों को क्या करना चाहिए, हटाना चाहिए, तब जाके वह आत्म चैतन्य का पता लगता है। और अब यहां से स्टार्ट किया था महावाक्य प्रकरण, ये होंगे तिरालीसवां श्लोक मिला आपको। तत्वमसि महावाक्य का महावाक्य से चालू किया और फिर बताया तत् कौन है, त्वम कौन है और असि कौन है। इसके लिए उन्होंने बोला तीन प्रकार के वाक्यों का अर्थ तीन प्रकार से लगाते हैं। एक तो अभिधा लक्षणा होता है, मैंने बताया था, याद आ रहा है आपको, ये लक्षणा वृत्ति से ज्ञान, भागत्याग है ना, जहद लक्षणा, अजहद लक्षणा और जहदा जहद। जहदा मतलब भाग और त्याग। सोयम देवदत्तः, इसमें भाग भी किया गया और त्याग भी किया गया। इस युक्ति से तत्त्वम असी का विवेक किया जाए तो उस महावाक्य का अर्थ भी निकल के आ सकता है। उसके बाद एक टॉपिक आया था, ब्रह्म सविकल्प है कि निर्विकल्प। तो सिद्ध हुआ था सविकल्प का कोई विकल्प नहीं हो सकता और निर्विकल्प का विकल्प होने का कोई नहीं है, निर्विकल्प है। फिर बोले इसके लिए क्या साधना की जाए, तो देखिए आया था तेरह फिफ्टी थ्री, श्रवण मनन और निदिध्यासन। और यही ध्यान करते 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 समाधि में पहुंच जाता है, जहां ध्यात्री और ध्यान दोनों छूट जाते हैं और सिर्फ ध्येय रह जाता है, ध्येयाकार वृत्ति, इसी को बोलते हैं समाधि। इससे क्या होता है, बोले कौन सा बताया था, धर्म, याद आ रहा है, एक धर्म मेघ, शुद्ध धर्म विवर्धत, शुद्ध धर्म बढ़ता है और शुद्ध धर्म से वो क्या बन जाता है, धर्म मेघ बन जाता है और धर्म मेघ बनकर अमृत धारा बरसती है। और इसके, इसके करने से संचित कर्म जितने हैं वह सब क्या हो जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं। बोले यह जो वाक्य है, हम जो अभी समझते हैं वो कैसा समझते हैं, परोक्ष रूप से समझते हैं, लेकिन परोक्ष रूप से भी समझने का फल मिलता है। क्या फल मिलता है? बुद्धि में जितने पाप हैं वो सब क्या होते हैं, नष्ट हो जाते हैं। और फिर बोले जब साधक को अपरोक्ष ज्ञान होता है तब साधक को क्या होता है, आत्मा का साक्षात्कार स्पष्ट हो जाता है और उसके जीवन का जितना अज्ञान है वो सब क्या हो गया, नाश हो गया। और इस तरीके से इत्थम तत्व विवेकम विधाय, इस प्रकार तत्व विवेक को करना चाहिए विधिवत। पूरी इसकी जितनी सामग्री चाहिए, उपचार चाहिए, वो सब करना चाहिए। और विगलित संसृत बंधः, विगलित मतलब वह गल जाता है, और परम पदम प्राप्नोति, और परम पद को क्या करता है, श्लोक नंबर 65, वह परम पद को क्या कर लेता है, प्राप्त कर, लेकिन बहुत देर से नहीं। क्या लिखा है, न चिरात, बहुत जल्द ही इस चीज को क्या करता है वो प्राप्त। इससे प्रत्येक तत्व विवेक का जो प्रकरण था वो यहाँ पे खत्म हुआ। ठीक है, हम इतने समझाने में आपको कहाँ पे नहीं समझ में आया वो पूछ लें, जो प्रकरण नहीं समझ में आया जो शब्द वो पूछ लें। आज पहले किताब देख के बता लीजिए कहाँ नहीं समझ में आया, वो प्रश्न पूछ लीजिए। हालांकि मैंने आपको तरीका बताया था कि पढ़ते समय अपने कॉपी के पीछे प्रश्न लिखते चले जाने चाहिए, कॉपी के पीछे प्रश्न श्रृंखला ही बना देनी चाहिए। डेली डेली के आदमी भूल जाता है पूछना, तो प्रश्नों को पीछे बना ले और पूछता जाए। कोई प्रश्न?
गुरुजी विकल्प से क्या मतलब था?
वो टॉपिक बड़ा गंभीर था। सिंपल सी बात है, विकल्प का कोई विकल्प होना तो दोष है, सविकल्प है मतलब ब्रह्म को सविकल्प मानने तो ऐसा तो है ही नहीं। पहली बात
नहीं, विकल्प का मतलब।
विकल्प मैंने बताया था, समझ लीजिए आपने सविकल्प समाधि, निर्विकल्प समाधि। अब ये कैसेट और सीडी लीजिएगा, ये पूरा डिटेल्ड है सविकल्प, ये बहुत टेक्निकल था।
हाँ,
हम्म।
विकल्प यानी ऑप्शन।
नहीं, ऑप्शन का अर्थ नहीं है यहाँ, यहाँ ऑप्शन अर्थ नहीं है। हम्म, बोलिए भाई।
सविकल्प का मतलब ये कह सकते हैं जिसकी वृत्ति बन सके।
हम्म, आपको सविकल्प बहुत ज्यादा है। हमने शब्दानुविद्ध दृश्यानुविद्ध सविकल्प समाधि पढ़ाई थी, उसमें बोला है ना तो ब्रह्म सविकल्प है, निर्विकल्प भी नहीं है, वह इन दोनों से परे है। कोई प्रश्न? ऐसा पूरी Panchdashi समझ में आ गई आपको। विगलित संसृत बंधा, संसृति बंधा विगलित हो गया, गल गया।
तो अब वो याद ही नहीं रहा कि मेरे को क्या प्रश्न था। प्रश्न तो अज्ञान की अवस्था में था। हो गया, कोई प्रश्न नहीं है। ये जो Panchdashi है, मैंने बताया था इसमें कितने प्रकरण हैं टोटल, कितने? पंद्रह प्रकरण हैं। आया आपको? जैसे पहला प्रकरण है प्रत्यक तत्व विवेक, जो आपने क्या किया, देखा पूरा। इस तरीके से दूसरा प्रकरण है पंच महाभूत विवेक। पंच महाभूत, इसमें महाभूत नहीं है, इसके जो टॉपिक है सत तत्व, काल, देश, माया और सबका भेद दिखाया गया है। पंचकोश विवेक है, वो आपने ऑलरेडी क्या कर लिया, देख लिया। तीसरा जो है द्वैत और विवेक। द्वैत मतलब जीव के बारे में, तो जीव और जगत के बारे में आपको हमने ऑलरेडी इसीलिए डिटेल्ड पढ़ा दिया, अलग से पढ़ाने की कोई ज़रूरत ही नहीं रह गई। जीव सत्व रज तम से स्टार्ट हुआ था, तम प्रधान बन गया। फिर जीव के लिए भोग चाहिए, भोग उसके कैसे हों, जैसे संस्कार थे उस संस्कार के अनुरूप क्या हुई, जगत की रचना हुई। जगत की रचना कैसे हुई, पहले अपंचीकृत महाभूत थे, फिर पंचीकरण हुआ और उसके परिणाम स्वरूप जगत बन गया। ये तो द्वैत का विवेक भी आपको कराया जा चुका। फिर पांचवा प्रकरण कौन सा है, और तो ऑलरेडी मैंने महाविक, तो एक दृष्टि से आप देखेंगे तो आपकी पूरी Panchdashi ये प्रकरण अगर आप पंच महाभूत विवेक पढ़ा देते हैं तो आपका पूरा ये कवर हो जाता है। क्या चीज, ये पूरा। अब इसके बाद भी और हैं दस प्रकरण, वो उसको बोलते हैं ना, एक्चुअली में क्या है, ये सत चित और आनंद, ऐसा समझ लो आप, पांच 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 बना लिया। तो अभी एक प्रकरण है दीप प्रकरण और तीसरा प्रकरण है आनंद प्रकरण। ये कैसा है, ये सत प्रधान हो गया, चित्त दीप प्रधान, और तीसरा प्रकरण है आनंद प्रधान। अच्छा जी, पंच महाभूत विवेक पहले ही मैंने बताया था, भूत का अर्थ है जो होता है उसको बोलते हैं भूत, भवंती इति भूताः, जो होते हैं उनको क्या बोलते हैं, भूत। इसलिए आप कई बार देखते हैं जगत भी कैसा है, भौतिक, जीव भी कैसा है, भौतिक। <coughs> भौतिक का अर्थ है जो चीज पंच महाभूतों से बनी है उस चीज को बोलते हैं भौतिक।
आपका शरीर भी कैसा है? भौतिक। जगत भी कैसा है? भौतिक। भोग भी कैसा है? भौतिक। जीव भी कैसा है? भौतिक। पकड़ में आया? यह भूत कितने प्रकार के हैं? बोले पाँच। आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। जरा देखें। श्रुति, सॉरी, सद अद्वैतम श्रुतम, सत अद्वैतम श्रुतम यत् तत् पंचभूत विवेकतः। जो वेदांत में सत तत्व कहा गया, किस तत्व को? सत तत्व। बोले उसको यदि किसी को समझना है तो वो क्या कर ले? पंच महाभूत विवेक कर ले। बहुत ही सुंदर चीज बोली। सब चीज को समझाने के लिए अलग अलग। जैसे मुझे लगता है चित्त को समझाने के लिए संवित वृत्ति को पकड़ ले। अगर चित्त को समझना है तो उसको समझ ले, वृत्ति को पकड़ ले। यहाँ पे क्या बोला है? सत अद्वैतम श्रुतम, जो सत तत्व की अद्वैत में बात की गई है, यत्तत् पंचभूत विवेकतः, उस चीज को पंच महाभूत के विवेक से, विवेकतः, विवेक से समझा जा सकता है। एक ही उपाय है इसका। बोद्धुम शक्यम, बोद्धुम मतलब, बोद्ध मतलब जान सकते हैं, शक्यम मतलब समर्थ हैं हम। ततो पंच, ततो भूत पंचकम प्रविविच्यते। इसलिए देखो, किस लिए? पंच महाभूत का विवेक करना है, इसको अलग अलग करके एकदम रख देना है पंच महाभूत को। इसलिए अब हम इसका विवेक करने जा रहे हैं। क्लियर हो गया? जरा हिंदी पढ़ लीजिए इसका, शुभांगी, शुभांगी इसका हिंदी
विद्यमान रहती है।
जी। पहली बात यह है, सत वस्तु जगत के न रहने पर भी रहती है। जगत के रहने पर तो है ही है, लेकिन जगत जब नहीं है तब भी कौन है? सत वस्तु है। जैसे मैंने आपको उदाहरण दिया, लहर के रहने पर भी जल है, लहर के रहने पर जल है, लेकिन लहर के न रहने पर भी जल है। मतलब लहर रहती है तब भी जल है, और लहर नहीं रहती है तब भी जल है।
जब घड़ा है तब मिट्टी है, लेकिन जब घड़ा नहीं है फिर भी मिट्टी है। और यही ज्ञान होना चाहिए। घड़ा रहने पर मिट्टी का ज्ञान है, वह ज्ञान अधूरा ज्ञान है। पकड़ना घड़ा रहने पर किसी को मिट्टी का ज्ञान होता है तो वह अधूरा ज्ञान है। लहर के होने पर यदि जल का ज्ञान होता है तो वो भी अधूरा ज्ञान है। लेकिन अगर सृष्टि नहीं है, जगत नहीं है, फिर भी सत्तत्व है, यह ज्ञान होना चाहिए। और सबसे बढ़िया उदाहरण है सुषुप्ति। सुषुप्ति में कोई जगत आपके सामने, लेकिन सत तत्व देखो जी, धुरी पर पूरा का पूरा जगत नाचता है। धुरी पर ये पूरा का पूरा जगत, वो धुरी कौन है? वो आप हैं, सत तत्व। उसी के कारण पूरा जगत नाच रहा है। तो यह एक तो पहली बात कंफर्म कर लेनी चाहिए, जगत के बिना भी सत तत्व का अस्तित्व है, और जगत है तो तो है ही है। ऐसा नहीं कि जगत है तब नहीं है, जगत है तब भी है। मतलब उसको अपने अस्तित्व की सिद्धि के लिए जगत की सत्ता की कोई आवश्यकता नहीं है। सत तत्व को अपनी सत्ता की सिद्धि के लिए जगत की आवश्यकता नहीं है। सत तत्व की सिद्धि के लिए किसी अवस्था की आवश्यकता, अपितु अवस्थाओं की सिद्धि के लिए सत्ता की आवश्यकता है। लहरों को सिद्ध करने के लिए जल चाहिए, जल को सिद्ध करने के लिए लहर। कार्य बिना कारण के नहीं रह सकता, लेकिन कारण बिना कार्य के रह सकता है। वेदांत है ये, फिर से पकड़ना। कार्य जब भी होगा तो कारण तो जरूर होगा, लेकिन कारण बिना कार्य के भी रह सकता है, और उसी को कारण कहते हैं, जो बिना कार्य के रह ले। मिट्टी बिना घड़े के रह सकती है। जो सत्तत्व है, चैतन्य तत्व, वह बिना जगत के रह सकता है। लेकिन हमें भान तभी होता है जब जगत, जैसे हमें अपना भान कब हो रहा है? जब ये सब जागृत हैं। अभी सुषुप्ति में आपको अपना भान है ना, तो ये जब भी आपको जगत की कोई स्थिति समझ में ना आए तो आप तुरंत एक काम कीजिए, सुषुप्ति को मिलाइए, एकदम आपको पैरेलल दृष्टांत मिलेगा जगत का और सुषुप्ति का। अच्छा जी, फिर
वह एक और अद्वितीय है, वे प्रारंभ करते हैं।
हम्म हम्म।
नेचुरली विवेक तभी किया जाता है जब दो चीजें मिली हों। यहाँ भी जगत और सत तत्व आपस में मिल गए हैं। यदि मिला ही नहीं होता तो तो विवेक करने में आसानी थी, लेकिन अभी जगत और सत्य तत्व आपस में मिल गए हैं, इसलिए हमें क्या करना पड़ रहा है? विवेक। तो अब इसको थोड़ा जल्दी देखेंगे क्योंकि ये कई चीजें आपको सब पता हैं। पंच महाभूतों के गुण और उनसे ज्ञानेंद्रियां और ज्ञानेंद्रियों के आपस में गुण कर लेंगे। ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। ओम शांति शांति शांति। हरि ओम श्री गुरुभ्यो नमः। हरि ओम।